हेलो फ्रेंड्स, आज का पहला इडियम जो 10 नंबर पे पढ़ने वाले हैं that is bad blood. Bad blood का मतलब है बिटर रिलेशंस। बिटर यानी कड़वे। दोस्तों दो वर्ड होते हैं, एक होता है आपके लिए B E T T E R और एक होता है B I T T E R. दोस्तों बिटर होता है कड़वा और बेटर होता है बेहतर। तो हम यहाँ पे बिटर की बात कर रहे हैं, कड़वे की बात कर रहे हैं। रिलेशन कड़वा है, रिलेशन कड़वा है का मतलब है बहुत मधुरता नहीं है रिलेशन यानी संबंधों में। द रायट्स, रायट्स यानी होते हैं दोस्तों आपके दंगे, have created bad blood between the two communities in India. Bharat में दो कम्युनिटीज, कम्युनिटीज का मतलब है संप्रदायों के बीच, रायट्स यानी दंगे जो हैं, हैव क्रिएटेड, दंगों ने यह क्रिएट किया है, बनाया है, बैड ब्लड रिश्ते कड़वाहट, रिश्तों में कड़वाहट लाई है, बिटवीन किसमें, दो संप्रदायों के बीच। शायद हम हिंदू मुस्लिम की बात कर रहे हैं जो बहुत ही पुराना एक रिश्ता है जिनके बीच में बैड ब्लड चल रहा है। हेलो फ्रेंड्स, स्वागत है आपका DigitalTyari चैनल पे। मैं श्रेयांश कोठारी लेके आया हूं दोस्तों शानदार एक किताब, लगातार चलती हुई ऐसी किताब है objective general English SP Bakshi के द्वारा। दोस्तों objective general english एक ऐसी किताब है ऑब्जेक्टिव क्वेश्चंस के लिए वन ऑफ द बेस्ट किताब जो मैं मैं आपको सजेस्ट कर सकता हूं वो यही होगी, क्योंकि दोस्तों इस किताब में इतने बढ़िया तरीके से प्रश्नों को बता रखा है, अच्छे से इन्होंने समझा रखा है कि ये किस तरह से करने चाहिए। तो दोस्तों मेरा ऐसा मानना है कि जो भी इस किताब को बहुत अच्छे से फॉलो करेगा, किसी भी कंपटीशन एग्जाम में अगर अंग्रेजी आती है ऑब्जेक्टिव वाली, मतलब इसके बाहर कुछ भी नहीं है। बहुत सारे स्टूडेंट्स पर्सनल व्हाट्सएप करते हैं, कमेंट बॉक्स में लिखते हैं सर एनडीए के लिए क्या ये सफिशिएंट है? मैं कहता हूँ यस। क्या ये SSC CHSL के लिए सफिशिएंट है? यस। Banking है, मतलब बेसिक अगर आपको किसी भी चीज का क्लियर करना है, प्री अगर आपको किसी भी चीज का क्लियर करना है जहां ऑब्जेक्टिव क्वेश्चंस आते हैं, दोस्तों मेरा मानना है कि ये बहुत अच्छी किताब है। आज की मिठाई दोस्तों, आज की मिठाई अगर आपने नहीं खाई तो आज खिला देते हैं आपको। हर दिन हर वीडियो में एक वर्ड मैं आपको करवा रहा हूं जो वर्ड आप में से कई सारे लोगों के लिए नया है और कई सालों सारे लोगों ने पढ़ रखा है, लेकिन उनको मीनिंग अच्छे से क्लियर करना है। दोस्तों आज का वर्ड है मेरा एलेज, इसको एलेज बोलते हैं, L G E L H. Report और मेंटेन, या तो रिपोर्ट करना या फिर कोई चीज को मेंटेन करके रखना। ही एलेज्ड दैट, उसने रिपोर्ट ऐसा किया that the victim of a crime, वह ही तो विक्टिम था, उसने ऐसा कहा, एवर्ट भाई रिपोर्ट किया, बताया, बताने के लिए आता है एलेज।
ज्यादातर कहां प्रयोग किया जाता है दोस्तों? वैसे मैं आपको बता दूं, किसी भी दिन का अखबार खोलिए, पॉलिटिकल पेज खोलिए या जनरल वे में कहीं भी खोलिए, ये बहुत ही कॉमनली यूज लिए जाने वाला शब्द है एलेज्ड। दूसरा आता है दोस्तों मेक एन एक्यूजेशन और एजर्शन। एक्यूजेशन का मतलब है आरोप, एजर्शन का मतलब है कथन। कोई स्टेटमेंट दे देना, कोई कथन दे देना या फिर कोई एक्यूजेशन यानी कि आरोप लगा देना। कैसा आरोप? विदाउट एनी प्रूफ, किसी भी प्रूफ, अरे कोई प्रूफ ही नहीं है, कोई तरह का प्रमाण ही नहीं है और आपने आरोप लगा दिया। तो जो आपने आरोप लगाया है उस वर्ब को क्या कहा जाता है? Allege. The agency alleged my credit history had problems. Agency ने एलेज किया, आरोप लगाया मुझ पर कि भैया मेरी क्रेडिट हिस्ट्री जो है अच्छी नहीं है। तो ये एक ऐसा आरोप है विदाउट एनी प्रूफ, किसी प्रकार का प्रूफ नहीं है। चलिए दोस्तों आगे चलते हैं, आगे हमारे इडियम्स इंतजार कर रहे हैं। आज का दूसरा इडियम पढ़ेंगे हम लोग, black and blue. Black and blue का मतलब है बीट मर्सीलेसली। मर्सी, मर्सी यानी होती है दया, मर्सीलेसली का मतलब है बिना दया किए, क्रूरता से किसी को बुरी तरीके से पीटना। दोस्तों जब हमने बात की थी ना बिटर की, तो मैं तीन शब्द बताता हूं आप लोगों को। एक तो हमने बिटर पढ़ा ही था, एक हमने बेटर पढ़ा ही था, और दोस्तों एक और शब्द है बैटर। देखिएगा ध्यान से, बिटर में आई है, बैटर में बी ई है और बैटर का मतलब ए है। बेटर अच्छा कर देना, बिटर कड़वाहट, और बैटर के दो मीनिंग है दोस्तों। बैटर के दो मीनिंग क्या है वो भी समझ लें हम। बैटर का एक मीनिंग तो होता है आपका, जैसे आपने घोल बनाया है इडली बनाने के लिए, आपने घोल बनाया है केक बनाने के लिए, तो वो एक ऐसा मोटा सब्सटेंस जो सॉलिड और लिक्विड के बीच का एलिमेंट है, बहुत अगले पूरा सॉलिड तो नहीं है, लिक्विड वाला फ्लो नहीं है, बहुत ज्यादा विस्कोसिटी वाला है, उसे कहते हैं बैटर। एक तो वो हो गया। बैटर एज अ वर्ब की अगर मैं बात करूं दोस्तों, तो किसी को बुरी तरीके से पीटना, आपको ध्यान हो शायद अच्छे से, धोबी लोग होते हैं ना, धोबी, धोबी प्रयोग करते हैं एक तरह का अलग ही तरह का बैट होता है उनका, शायद कई लोग हिंदी में सोटी या घोटी भी कहते हैं उसे। तो दोस्तों उसको बुरी तरीके से पीटना, उसको हम कहते हैं बैटर, बुरी तरीके से पीटना, यानी कि to beat mercilessly. The thief was beaten black and blue by the police, बुरी तरीके से उसको पीटा, तो बीट ब्लैक एंड ब्लू से कहा जाता है। आगे बढ़ते हैं दोस्तों, बारह नंबर है बीट अबाउट द बुश।
दोस्तों ये क्या है beat about the bush? Beat about the bush शायद बहुत सारे लोगों ने सुना होगा। बुश को हिंदी में कहते हैं झाड़ी। तो वैसे इसका झाड़ी से कोई लेना देना नहीं है, जस्ट मुझे बताना था। बीट अबाउट द बुश का मतलब होता है इधर उधर की बातें करना, घुमा फिरा के कहना, स्ट्रेट फॉरवर्ड नहीं कहना, घुमा फिरा के जो बातें करता है उसे कहते हैं बीट अबाउट द बुश। जैसे to talk in a round about manner, अरे भैया सीधा सीधा कहो ना, साफ सीधे शब्दों में कहना, वो नहीं, उल्टा टेढ़ा मेढ़ा गोल गोल घुमा के कहना, उसे कहते हैं बीट अबाउट द बुश। आपको याद हो एक अबव बोर्ड हमने देखा था, पर्सन जो बहुत स्ट्रेट फॉरवर्ड बोलता था। ऐसे भी लोग होंगे जो बीट अबाउट द बुश करते हैं, यानी कि गोल गोल घुमा के बात करते हैं। We should always come to the point and should not beat about the bush. हमें तो भैया हमेशा सीधा टू द पॉइंट बात करनी चाहिए, कभी भी घुमा फिरा के बातें नहीं करनी चाहिए, ये वाक्य कह रहा है। और होना भी यही चाहिए दोस्तों, बिल्कुल स्ट्रेट फॉरवर्ड जो कहना है कह दो। थर्टीन नंबर पे आता है बीट द एयर. अरे भैया एयर का मतलब है हवा, हवा को बीट कर सकते हो क्या? पॉसिबल ही नहीं है। To make useless effort, useless का मतलब होता है बिना मतलब के, एफर्ट का मतलब है प्रयास, बिना मतलब के प्रयास करने को कहते हैं बीट द एयर. एग्जाम्पल के तौर पे some speakers merely beat the air in speech while preaching. Preaching यानी भाषण, भाषण देते हैं। और और अच्छा वर्ड प्रीचिंग के लिए तो और अच्छा वर्ड है दोस्तों, एक्चुअली इसे कहते हैं प्रवचन। प्रवचन देते वक्त वे सिर्फ प्रयास कर रहे होते हैं और वो प्रयास निरर्थक है, निरर्थक है यानी कि यूजलेस है, बिना किसी मतलब का वो प्रयास करते हैं कि अगले को कुछ समझ में आ जाए, अगला कहना मान जाए, समझदार बन जाए, सही राह पर आ जाए, बट ऐसा नहीं करता। तो ये कहना चाह रहे हैं हम कि कुछ जो स्पीकर्स होते हैं, भाषण देने वाले होते हैं, मियरली यानी केवल, यानी ओनली, मियरली के लिए वर्ड हो सकता है only, beat the air in speech, अरे सिर्फ प्रयास करते हैं, होता कुछ भी नहीं है। आगे बढ़ते हैं दोस्तों फोर्टीन नंबर पे, बिल्ड कैसल्स इन एयर। मुझे ऐसा लगता है मुल्ला नसीरुद्दीन का नाम आपने सुना होगा। मुल्ला नसीरुद्दीन के जो हसीन सपने, हसीन कहानियां हैं, वो सपने ज्यादा देखते थे, हवाई किले ज्यादा बनाते थे, एक्चुअल रियलिटी में ऐसा कुछ भी नहीं था। तो एक्चुअल रियलिटी में नहीं होना, हवाई किले बनाना, टू मेक विजनरी स्कीम्स जो केवल विजन्स में है, रियलिटी में नहीं है, उसे कहते हैं to make castles in air. क्या सेंटेंस हो सकता है?
Many people who live in dreams, बहुत सारे लोग जो ड्रीम्स यानी सपनों में रहते हैं, बिल्ड कैसल्स इन एयर, क्या करते हैं वो सिर्फ और सिर्फ हवाई किले बनाते हैं, and do not succeed in life, वो जिंदगी में सफल नहीं हो पाते हैं, ऐसा कह रहा है। तो सफल नहीं हो पाते हैं और केवल मात्र बिल्ड कैसल्स इन एयर करते हैं, हवाई किले बनाते हैं, वो कहाँ सफलता प्राप्त करेंगे बताइए। चलो दोस्तों, आज का आखिरी जो इडियम हमें पढ़ना है that is break the ice. अरे भैया आइस का मतलब है बर्फ और ब्रेक द आइस का मतलब बर्फ तोड़ो। अब बर्फ तोड़ के क्या करेंगे भाई? एक्चुअली ऐसा समझें तो दो लोगों के बीच में अगर बर्फ जम चुकी है, यानी कि आपने कोल्ड वॉर जैसा सुना होगा, आपने सुना होगा कि इन दोनों के बीच में वार्मथ नहीं है, गर्म जोशी नहीं है, यानी दो लोगों ने आपस में बात करना बंद कर दिया है, ठंडा पड़ गया है मामला, ठंडा पड़ गया यानी बर्फ हो गई, और बर्फ को तोड़ दो यानी पुनः गर्म जोशी ले आओ। क्या मतलब है दोस्ता? ये कहना चाह रहा है to speak first after prolonged silence. मैं इसे हिंदी में कहता हूं चुप्पी तोड़ना। चुप्पी तोड़ने का मतलब है भैया प्रयास करना, पहला एफर्ट करना बातें करने का, टू ब्रेक द साइलेंस. यहां पे ब्रेक द आइस का मतलब है टू ब्रेक द साइलेंस, जो चुप्पी है इतने टाइम से उसे तोड़ना। In the meeting, Rajesh broke the ice and suggested the plan to solve the problem. ऐसा हम कहना चाह रहे हैं कि कोई प्रॉब्लम रही होगी, उस पर मीटिंग करी होगी और एक प्रॉब्लम में अटक गए, आगे क्या करना है नहीं पता चल पा रहा था। तो अब आगे क्या करना है ये नहीं पता चल पा रहा था, तो राजेश ने क्या किया, राजेश ने साइलेंस को तोड़ा, अपनी तरफ से प्रॉब्लम का हल निकाला और सभी के बीच में दिया। यहां दोस्तों समाप्त हो जाता है एक और अध्याय हमारा, जहां पे धीरे धीरे हम आगे बढ़ते चले जा रहे हैं। मैं चाहूं तो शायद एक ही वीडियो में 40 इडियम भी करा दूं, बट मैं चाहता हूं कि बहुत आराम से हम लोग करें, एक एक वीडियो के अंदर बहुत क्लैरिटी आए। अगर आप में क्षमता है तो दिन के 5 वीडियो आप देखिए, कोई दिक्कत नहीं है, बट मेरा मानना है बहुत आराम से हमारा पूरा प्रॉपर प्लानिंग के साथ 5 5 10 10 12 12 15 15 मिनट के वीडियो बना रहे हैं, so that any time any day आपको वीडियो बोर नहीं करे और चीजों को समझने आप लग जाएं। इस वीडियो के अलावा आपको इस चैनल पे बहुत सारी चीजें मिलेंगी, जैसे फॉर एग्जांपल हमारा रेमन मर्फी का एक कोर्स यहाँ पे कंप्लीट हो चुका है, कंप्लीट किताब हम करा चुके हैं। इसके अलावा अगर मैं बात करूं दोस्तों रेमन मर्फी के अलावा, तो राकेश यादव क्लास नोट्स भी कंप्लीट हो चुका है, आर एस अग्रवाल का कंप्लीट हो चुका है, चेतन सर वापस से कुछ टाइम बाद जुड़ जाएंगे। तो ऐसे करके बहुत सारी चीजें हम लेके आए हैं, बस आप बने रहिए। आपका ही प्यारा चैनल दोस्तों DigitalTyari। Thank you.
Please like, share, subscribe Digital Tyari.